नारायन राने के खिलाफ गाली गलोज करना ठाकडे गुच के विदहायक भासकर जादम को पड़ा महंगा सिंदू दुर्ग के कुडाल पुलिस इस्टूशन में दर्ज हुआ मामला रजा अकेजमी का हिजाब और गुंगच को लेकर बड़ा बयान हिजाब पर पावंदी नहीं पावंदी कम कपड़े वालों पर होना चाहिए परदा सर्फ मुसल्मानों में नहीं है अन्य धर्मों में गुंगच और परदे के जिक्र है पाकिस्तान ने दी वर्ल्ड कप वॉयकोट्ट की धमकी टीम इंडिया पाकिस्तान नहीं जाएगी जैशा के फैसले से नाखुश है पाकिस्तान क्रिकेट बोट शारुखान के बेचे आरियन खान ड्रग्स मामले की जाच ठीक से नहीं हुई रिपोर्ट के जर्ये हुआ फ्लासा NCB के आज अधिकारियों की भूमिका पर है संदे मुंबई के 140 रोजों का बदलेगा रूप BMC ने 140 रोजों के रिपेरिंग का काम किया शुरू अगले 20 सालों में ट्रैफिक मुक्त और गज्जे मुक्त होंगी मुंबई की सड़के भाजपा का गड़ माने जाने वाला गुजरात में OVC की पार्टी AIMIM भी लड़ेगी गुजरात विधान सभाच चुनाव सांसद इंतियाज जलील ने दी जानका है दिवाली के मौके पर जग़ जग़ मशाल यात्रा निकाल कर ठाकरे गुज के कारेकरता नए चुनाव चिनका कर रहे हैं प्रचार मुंबई के घर घर तक मशाल पहुचाने की होगी कोशिश फिर होगा दूद महंगा दूद के भाव में 5-6 रुपे तक हो सकती है बढ़ोतरी इंडियन डेरी ने जताई संभाव नागपुर से मुंबई के लिए वन वे सूपर फास्ट विशेश ट्रेन 27 अक्टूबर को नागपुर से देड़ बजे प्रस्थान कर अगले दिन 4 बचकर 10 मिनट पर पहुचेगी छद्रपती महराज टर्मेंस बुंबई पर्शिम रेलवे पर दोड़ेगी दस और एसी लोकल एसी लोगों को मिल रहे अच्छे प्रतिशादों को देखते हुए रेलवे ने लिया फैसला मुंबई की एसी लोकल में दिखा भिकारी ट्विटर यूजर ने ट्विट करते हुए लोकल में सुरक्षा को लेकर पूछा सबाद महिलाओं और बच्चों के खिलाफ मुंबई में बढ़ रहें अपराध रिपोज के मताबिक वर्ष 2012 से 2021 इन दस वर्षों में मुंबई में अपरण और इससे संबन्दित अपराधों में 650 प्रतिशत बलतकार में 235 प्रतिशत और 172 प्रतिशत छेडचार की हुई ब्रित सोलापुर जिले में पिछले आज दिनों से हो रहे है भारी बारिश बागों का हुआ नुकसान 150 हेक्टेर छित्र को बारिश ने किया प्रभावित लोकसभा चुनाव के मदे नजर महराष्ट में प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेकर बावनकुले ने बनाई यूजना मिशन 45 को हासिल करने के लिए 20 संपर्क दूत अस्थापित करेगी बीजे सावर गाओ में ग्रामीनों को कमर गहरे पानी से पार करनी पड़ रही है नदी नदी पार करते हुए एक मजदूर की गई चान मौनसून की वज़ा से मुंबई में डेंगू और स्वाइन फ्लू के मामलों में हुई वृदी बीते 16 दिनों में डेंगू के 178 मामले और स्वाइन फ्लू के 13 मामले आये सामने कुल मिलाकर मुंबई में इस साल डेंगू के 746 मामलों में दो लोगों की गई जान शिराजगाओं कस्वा में बाड में बह गई कपड़े धोले गई महिला आम नागरिकों ने बचाई महिला की जान घतना कैमरे में हुई कायद वीडियो हो रहा है वाईरल स्टी कर्मचारियों के लिए खुशकवरी दिवाली के अवसर पर राज्य सरकार की ओर से निगम को मिलेगा 45 करोर का तौफ़ा स्टी कर्मचारियों को मिलेंगे कम से कम 2500 रुपए का बोनस उधर चाकरे के परिवार के संपत्ती के खिलाफ हC में याचका हुई दायर दादर के रहने वाले भीडे परिवार ने दायर की याचका CBI और EDC याचका में की गई जाच की मांग आज हो सकती है सुनवाई तेरो सो स्कूलों पर लगेगा ताला कम नामांकन वाले स्कूलों को बंद करने का सरकार कर सकती है फैसला रतनागरी जीले के तेरो सो स्कूले हुँगे प्रभावी पानी की समस्या को लेकर प्रवीन बूरकर ने लगाया बड़ा आरोप कहा मुंबई में 20 लाख लोगों को अभी भी पीने के लिए परियाप्त पानी नहीं मिल पा रहा है मुंबई के मेट्रो 2A और 7 का काउंट जाउन हुआ शुरू मुंबईकरों को ट्रैफिक की समस्या से निजाद दिलाने के लिए मेट्रों का काम जोरों पर MMRTA के अनुसार अब सिग्नलिंग टेस्टिंग भी होगी जल्द शुरू महराष्ट में BJP और NCP के बीच फिर एक बार बढ़ रही है नस्दी किया NCP अध्यक्ष सरद पवार मुख्यमंतरी एकनाश शिंदे और जिप्टी सीएम देवेंदर फड़नवी से आज कर सकते हैं मुलाकात मुंबई किर्केट एसोसियेशन चुनावों को लेकर तीनों नेताओं में हो सकती है बाच्च महराष्ट के मेडिकल कॉलेजों में एड्मीशन की प्रक्रिया हुई शुरू ऑनलाइन फॉर्म भडने की 22 अक्टूबर है आखरी तारीक 23 अक्टूबर शाम 5 बजे तक महराष्टरा नीट काउन सीलिंग के लिए भर सकते हैं फीस